दोस्तों, liver हमारे शरीर का एक प्रमुख अंग है। यह हमारे शरीर में भोजन पचाने से लेकर पित्त बनाने तक का काम करता है। liver शरीर को संक्रमण से लड़ने, रक्त शर्करा या ब्लड शुगर को नियंत्रित करता है। शरीर में विषैले पदार्थों को निकालने, फैट को कम करने तथा प्रोटीन बनाने में अहम भूमिका अदा करता है। अत्यधिक मात्रा में खाने, शराब पीने एवं अनुचित मात्रा में फैट युक्त भोजन करने से फैटी लीवर जैसे रोग होने की संभावना रहती है। आप घर पर ही फैटी लीवर का इलाज कर सकते हैं। आइए सबसे पहले बात करते हैं कि ये फैटी लीवर होता क्या है। अगर सबसे पहले समझें कि फैटी लीवर क्या है। लीवर की कोशिकाओं में अधिक मात्रा में फैट जमा हो जाता है। लीवर में वसा की कुछ मात्रा का होना तो सामान्य बात है, लेकिन फैटी लीवर बीमारी व्यक्ति को तब होती है जब वसा की मात्रा लीवर के भरा से 10% अधिक हो जाती है। ऐसी स्थिति में लीवर सामान्य रूप से कार्य करने में असमर्थ हो जाता है तथा अनेकों लक्षण उत्पन्न होते हैं। इसके बाद फैटी लीवर का इलाज कराने की जरूरत पड़ती है। दोस्तों फैटी लीवर दो प्रकार के होते हैं। पहला है alcoholic fatty liver disease, जिसमें अल्कोहल का अधिक सेवन लीवर पर फैट जमा होने का कारण बनता है। शराब का ज्यादा सेवन करने से लीवर में सूजन आ सकती है तथा लीवर क्षतिग्रस्त हो सकता है। दोस्तों, दूसरा फैटी लीवर होने का प्रकार है non alcoholic fatty liver disease. दोस्तों, उच्च वसायुक्त भोजन एवं अनुचित जीवन शैली के कारण व्यक्ति में मोटापे एवं डायबिटीज की समस्या होने लगती है, जो कि फैटी लीवर होने के बड़े कारण होते हैं। शराब न लेने पर भी इन स्थितियों में फैटी लीवर होने की पूरी संभावना है। दोस्तों, non alcoholic fatty liver disease के 4 चरण होते हैं। पहला है normal fatty liver and steatosis. इस चरण में लीवर में वसा का जमा होना शुरू हो जाता है, किंतु किसी भी तरह की सूजन नहीं होती। इस अवस्था में किसी भी तरह के लक्षण दिखाई नहीं देते तथा उचित आहार के सेवन से ही ठीक होया जा सकता है। दूसरा है नॉन अल्कोहलिक स्टेटोहेपेटाइटिस। इस अवस्था में वसा जमे हुए लीवर में सूजन आना शुरू हो जाता है। लीवर में जब सूजन आती है तब क्षतिग्रस्त ऊतकों या टिश्यू को ठीक करने की कोशिश करते हैं। जितने ज्यादा टिश्यू वहां पर क्षतिग्रस्त होते हैं, लीवर उतनी तेजी से उनको ठीक करने की कोशिश करता है और इस प्रकार सूजन वाले टिश्यू में घाव हो जाते हैं। इस अवस्था में जब घाव वाले टिश्यू वहां पर विकसित होने लगते हैं तब फिब्रोसिस होने की अवस्था आती है। तीसरा है फिब्रोसिस। ये तब होता है जब लीवर और उसके आसपास के ब्लड सेल्स या रक्त वाहिकाओं में स्थायी रूप से घाव वाले ऊतक या टिश्यूएं बनने लगते हैं। इस अवस्था में लीवर कुछ हद तक सामान्य रूप से कार्य करता है। इस समय उपचार करने पर लीवर में आगे की क्षति होने से रोका जा सकता है। चौथा है सिरोसिस। इस अवस्था में लीवर सामान्य रूप से कार्य करना बंद कर देता है तथा त्वचा एवं आंखों का पीलापन जैसे लक्षण दिखने लगते हैं। इस समय लीवर में बने जिन ऊतकों में घाव हो जाते हैं उनको हटाना मुश्किल हो जाता है। ज्यादातर लोगों में सामान्य फैटी लीवर ही पाया जाता है, जो कि आहार योजना में बदलाव करके सामान्य अवस्था में लाया जा सकता है। दोस्तों, सिरोसिस को विकसित होने में 3 से 4 वर्ष लगते हैं। आइए फैटी लीवर होने के कारण भी जान लेते हैं। अत्यधिक शराब पीना, अनुवांशिकता, मोटापा, फैटी फूड और मसालेदार खाने का सेवन, रक्त में वसा का स्तर ज्यादा होना, मधुमेह या डायबिटीज। अब जानते हैं कि फैटी लीवर के लक्षण क्या होते हैं। पेट के दाएं भाग के ऊपरी हिस्से में दर्द, वजन में गिरावट, कमजोरी महसूस करना, आंखों और त्वचा में पीलापन दिखाई देना, भोजन सही प्रकार से हजम नहीं होना जिसके कारण एसिडिटी का होना, पेट में सूजन होना, ये सब दोस्तों फैटी लीवर के लक्षण हैं। आइए जानते हैं कि फैटी लीवर को घर पे बैठे बिठाए कैसे सही किया जा सकता है, यानी कि इसके घरेलू नुस्खे क्या हैं। आप लोग सूखे आंवले का चूर्ण भी यूज कर सकते हैं। छाछ के सेवन से भी फैटी लीवर सही होता है। ग्रीन टी पीने से भी फैटी लीवर सही होता है दोस्तों। गौमूत्र से भी फैटी लीवर सही होता है। नींबू और संतरे से फैटी लीवर सही होता है। सेब के सिरके के इस्तेमाल से भी फैटी लीवर सही होता पाया गया है। टमाटर के सेवन से भी फैटी लीवर सही होता है। दोस्तों हल्दी से भी फैटी लीवर को सही किया जा सकता है। आशा करते हैं कि दी गई जानकारी आपको काफी लाभदायक लगी हो। हम मिलते हैं जल्द एक और नई हेल्थ रिलेटेड वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।